हेलो इस्टुडेंट्स मैं जितंद्र एहंपा एसमेस इंस्टुट्यूट फेकुल्टी जैपूर जितंद्र एहंपा यूटूब चैनल में आप सभी स्टुडेंट्स का स्वागत है साथियों जो मोडल पेपर की टेस्ट सिरीज अंक फाइफ को लेकर के मैं आपके सामने जिरूं बारतिय इतियास के जो क्युष्ण आत्तर है उसके उपर अपन चर्चा कर रहे हैं लगबग अपन ने 120 के आसपास प्रश्णों के उपर चर्चा कर ली है और आगे जो है मैत्वपूर्ण प्रश्ण है ये साथियों कंट्यूनियो सिंदू गाटिस अब्यता से ले इस जल्दी से जल्दी जुड़ जाईए गा और ये आप इस यूटूब चैनल को इस लिंक को साथियो अपने status पे share कर लिजेगा ताकि और भी student है वो इसको देखे और साथियो सभी को benefit हो सके और साथियो आप इस YouTube चैनल को और इस वीडियो को like कर लिजेगा अधिक से अधिक share कर लिजेगा आपने मेरे इस YouTube चैनल को subscribe नहीं किया तो साथियो subscribe कर लिजेगा करते हैं परचार हो गया बहुत है न क्यूषन सब्सक्राइब करते हैं क्यूषन 120 से करते हैं साथ यू पथ्यां के बाद में आपको मैं लगबग 15 10 से असपास सेकंड का समय सब्सक्राइब जो भी इस यूटूब चैनल को या इस वीडियो को देख रहे हैं अपने पास में पैन को पी रखिएगा और उसमें करते जाएगा कि पहला क्यूशन सही दूसरा सही तीसरा गलत है तो गलत साथ उस रिसाब से मुझे कमेंट cricket करके बताना कि कितने क्यूशन सही हुए है जैसे मैं आपके डेली की 30 चिशन रख रहा हूं तो 30 में से क्यूशन कितने चही व swag उमझे इसका मुझे बताना तकि मुझे पता चले कि आपकी तयारी कैसी चल रही है उस सभी चीजों से तो साथियों अभी अपन 121 वा क्यूसन है उसके उपर चलते हैं कमेंट करके जद बताना कि आपकी कित्ति क्यूसन सही हुए है चलो क्यूसन नंबर फर्स्ट आज का फर्स्ट और साथियों कंटिउनिटी के कोडिंग 121 वा क्यूसन है पतास्न पढ़राऊं और अप्सन पढ़ऊंगा और 10-12 सेकेंड का समय दूँगा उसमें आप अपना अंसुत बता देना क्यूसन फर्स्ट है सात वहान या सा आंद्र सात्मान वंस का संस्ता क्यों था ओप्सन फर्स्ट शिमुक ओ कुष्चन का आंसर पहिएगा आपके अकॉडिंग दिमाग में सोचओ यह आपनी कोफी के अंदर मेंसर क्या है फिर उसके बाद मैं बताओं तो आप अपने से सही गलत कर लेना साथ में इसकुषन का आंसर है शिमुक साथ से किरिश्ना करण को पिर खोल यहाँ फिर नागनि वह सबसे अगोतमी पुत्रशाथ करने दॉषिस्टते पुत्रपुलुगा में यग्जिजरी ऋसक्तकर्णी सबसे सथी सात्यों साथवानवंस के शा सकते थे ara भी क्लिक किया वो एकदम सही है चलो क्यूशन नंबर दो और साथियो आज का 122 क्यूशन आज का क्यूशन नंबर दो और साथियो क्रम के एसाब से 122 क्यूशन कनेश की राजदानी कौन सी है जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी किजेगा आपको टाइम दे रहा हूँ सोच करके फटाक से आंस्वर लिखिएगा अपनी कोपी में जब तक मैं आंस्वर दे दूंगा आप अपना सही और गलत कानेशा साथियो इमानदार ये अपने आप की है हाँ जी साथियो इसका आंस्वर है ए जिसने पुरूष पूर बताया है कनेश की राजदानी ठीक बिल्कुल ये सही आंस्वर है क्यूशन नंबर 123 क्यूशन ये साथियों तक सिला के प्रसिद दिस्ताल ओने का कारण था मतलब तक सिला क्यों प्रसिद था ओप्शन फस्ट था टाचीन वेदिक कला के करण मोधि काल थड़ गंधार सेली के करण या गंधार कला के करण चोथा है गुप्त कला के करण का इस क्यूशन का 123 स्वे का जवाब दीजिएगा ठीक है students इसका answer यदि गंधार कला किया है आपने तो एकदम सही है साथियों ऐसा कोई question यदि आ जाए for future में तो आप गलत मत करना यदि अभी तो गलत हो जाए तो कोई नहीं for future में आ जाए तो गलत मत करना ठीक साथियों next 124 वा question बात करते हैं साथियों साथ वहान साथ वहानों के समय में जो मुद्रा है मुद्रा सरवादिक किस तातू के बने थे मतलब सोने जो सिक्के थे वो किस तातू के थे option first सीशा second 14 थर तामबा और चोथा है स्वर्ड साथियों सब्द लिखा हुआ सरवादिक कि जल्रीश जल्रीश जबाब दीजिएगा मुझे पता है आप क्या सोच रहे हो खर्ट मुझेह सब्सक्राब लिखा थे साथियों सरवादिक की बात आये तो इस पूब्यान शेतरी जान डियान दीजिएगा स्वाल साथ वाहन सवासकों किसके छल्या रात saas su चरक और नागार्जन किसके दर्बार की सुभा बढ़ाते थे ओप्शन फ़स्ट कनिश्क सेकेंड आपके चंद्रगुप्त मोर्य थर्ड असोक और चुथा समुद्रगुप्त चरक और नागार्जन चरक महां चिकिसक था सल्लेच चिकिसक तो यह किसके दर्बार में थे यह क्यूशन है आपके सामने जल्री जल्री जबाब दीजिए साथियों इसका आंस्वर है ए जिसने भी कनिश्क बताया है यह बिल्कुल आपका आंस्वर सही है और नेक्स्ट अपना आते हैं 126 वा क्यूशन सक्स सवंद का प्रारंब किस समराठ के साशनकाल से साशनकाल में 78 इसी से माना जाता है ओप्शन फर्ष्ट असोक सेकेंड कनिश्क थर्ड हर्ष्ट चोथा समुद्र गुप्त ध्यान दीजिएगा क्यूशन नमबर 126 आज इस्टुनेंट्स जी आपने यदि इस क्यूशन का आंस्वर यदि बी बताया है बी बताया है तो आपका एकदम सही है वो है कनिश्क साथियों कुशान साशक कनिश्क के राज़ाबिशेक से 78 इस्वी से सक सवंद की सुरुवात हुई साथियों उसका ये साशक था वो कनिश्क कुशान साशक था कुशानों के बाद में सक आई थे सकों ने इस कलेंडर का सरवादिक प्रियूख किया इसलिए इस कलेंडर का नाम सक सवंद हो गया साथियों भारत का राश्ट्री कलेंडर यही सक सवंद है जो बंगाल के अंदर अधिक चलता है इसकी सुरुवा ओप्सन थर्ड अफगानिस्तान ऑप्सन चार इनमें से कोई नहीं जल्दी से जल्दी स्क्यूसन का जबाब दीजिए यह साथियो तक्स कौन था साथियो राम भगवान के बाई थे जिसका नाम है बहुत और बहुत का बेटा है जिसका नाम है तक्स और तक्स ने साथियो तक्स सीला नगर बसाया था और बगवान राम के बेटे लव ने लाहोर नगर बसाया था साथियो इसका आंस्वर साथियो आपके पाकिस्तान सही है पाकिस्तान साथियो अभी तक आपने मेरे इस यूटूब चैनल को लाइक नहीं किया सेर नहीं किया सक्स्राइब नहीं किया तो साथ जल्दी से जल्दी लाइक सेर और अपने स्टेटस और ग्रूप में शेर कर लीजेगा ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे-च्छे वीडियो ला सकूं जितना आपका सपोर्ट रहेगा उतना ही मैं अच्छे से काम करूंग साथ्यों क्यूशन नंबर 128 प्राचिन काल में कलिंग का महान सासक कौन था कलिंग का महान सासक कौन था ओप्शन फर्ष्ट अजा सत्रू सेकेंड बिंदुसार थर्ड कार्वेल और चोथा है मयूत सर्मन कि जल्द जल्द इस स्वेंते का जबाब दीजिएगा विस्टुडेंट्स आपके लिए इतने अच्छी क्यूशन मेहनत करके तयार करता हूं और नी शुल्क आपको प्रॉइड कर वता तो इस्टुडेंट्स कम से कम आप मेरा थोड़ा सा शापोर्ट करें अधिक सदिक से राज्य की राजदानी कहां थी ओप्शन फर्स्ट औरंगाबाद महाराश्टर सेकिंड पेठन या प्रतिष्ठान महाराश्टर थर्ड मदू रही तमिल लाडू के आसपास है और सात्यों इन में से कोई नहीं जल्दी जल्दी स्क्यूशन का जबाब दीजिएगा वन टू न वो बिल्कुल सही है पेठन या प्रतिष्ठान बिल्कुल सही आंसर है क्यूशन नंबर वन थर्टी एक सो तीस्वा क्यूशन है कि सात्वान नरेश ने गाथा सब्द सक्ति नामक मैं तो पूर्ण क्रति की रचना की ओप्शन फर्ष्ट गोत्मी पुत्र साथ करनी सेकिंड विश्ष्टी पुत्र पुलुगा में धर है हाल और सथ्यों चोत् ते है सिमुख की सात्वान ऑर है और के फारलिस extend करी 5 हविए विए तर्श्य पुराण के according सत्यों साथ वह हन्वाल वांग वन्ष्य का सत्रवा सा सक्वहा था हाल और सस्थ यौ अंदर अलुप्र प्राकरत वसा के अंदर गाथा सब्ध सत्य पुस्तक लिंख़ी थी और और साथियों यह प्रेम प्रसंग को लेकर के साथियों बनाई गई यह पुस्तक है लिखी गई पुस्तक है next question 131 7 वहान सासकों को राज की बासा थी 7 वहान सासकों की राज की बासा थी राज की बासा उप्सन फर्स्ट पाली सेकेंड प्राकरत थर्ड संस्क्रत या चोथा कोई नहीं जल्दी जल्दी इस क्यूशन का जबाब दीजिएगा साथ वहन वंस के सास्कों की राजकी ये बासाती है चलो इसमें साथियों आपके आंशवत जिसने भी प्राकरत किया है तो इसका आंशवत सही है प्राकरत नेक्स्ट है क्यूशन नंबर नेक्स्ट विक्रमी स्वंत की सुरुबात कब से मानी जाती है साथ विक्रमिश्वंत कोई मालव सवंत भी केते हैं मालव सवंत केते हैं हाँ जी जल्दी जल्दी जबाब दीजेगा ओप्षन फर्स्ट शेवंटी एट इस्वी में ओप्षन सेकेंड 57 इसापूर में थर्ड 72 इस्वी में और चोथा है 56 इस्वी में विक्रमिश्वंत के शुर्वात कब से वी तर्म कब हुआ राजा विक्रमत्य जो की उज्जेन या मालवा का सासक्ता और उसके राजय भी सेख मस्वी का जन्म हुआ उससे 57 साल पहले इसकी शुर्वात हुए थी और जैसे अभी चल रहा है 2021 तो साथियों यहां से 57 प्लस 2021 करेंगे तो आपके आजाएगा इसी तरह एक बार क्यूशन आया था वह आपके सामने रख रहा हूं साथियों क्यूशन था कि 56 विक्रमिश्वं क्यूशन पूचा गया फिर एक दो बार और भी एक्जाम में आ गया है तो साथियों अभी तक मारे मेरे यूटूब चैनल को लाइक शेर सक्स्राइब नहीं किया तो साथियों जल्दी सब्सक्राइब कर ले यह तो मेरा परचार हो गया थोड़ा सा इस्ट्वेंट्स मैं भ क्यूशन मिलेगा तो थोड़ा सयो करें हां 133 133 क्यूशन है साथ वह नरेश हाल के समकालीन गुणाध्य यह सब्द है गुणाध्य गुणाध्य ने किस प्राकरत्वासक की रचना की ओप्सन फर्स्ट व्रद कथा सेकेंड बुद्ध चरीत ओप्सन थर्ड लिल्वे और चोथा है सत सई साथ वह नरेश हाल के समकालीन कुण था गुणाध्य था इसका यदि आपने आंस्वर जल्द कीजिएगा 133 वा क्यूसन है इसका आंस्वर जल्दी जल्दी बतायेगा इसने आपने यदि ए बताया है ब्रद कथा तो यह साथियो बिल्कुल आपका आंस्वर चाहिए क्यूसन नमबर 134 तमील भासा में सिल पार्दिकारम और मनी मेक लई नामक गवर्व ग्रंत किससे समद्धित है। ौप्चन फर्स्ट जैन दर्म से। ऑप्चन शेकेंड बोर दर्म से। अप्चन थर्ड हिंदू दर्म से। और अप्चन चयार है। इसाई दर्म से। जल्दिस जल्दि इस क्यूशन का आंस्वर दीजीगा जल्दिस जल्दी की अंजिस्ट्रेंट्स तो यह क्यूशन नंबर वन थर्टी है इसका आंस्वर आपको साथ्यों कमेंट के अंदर बता दूंगा आप देख लेना comment के अंदर 134 का चलो question number 135 तौलकर PM तौलकर PM सात्यों जो ग्रंत है वो उसकी विशेवस्तु क्या है किसी समझदेत है option first प्रसारशन से समझदेत second विधी से समझदेत third व्याकराण और कावे से समझदेत चोथा है उप्यूक सभी साथ जल्दी जल्दी इस क्यूशन का जबाब दीजेगा तोल कर पियम ग्रंथ किससे समद्धित है कि 135 क्यूशन नंबर 135 जल्दी जल्दी जबाब दीजेगा कि हजी इसका यदे आपने आंस्वर दिया है तीन तो ये बिल्कुल सही है व्याकराण और काविय से समंद्धित तोलकर पीयर है जिसने लिखी है पुस्तक तोलकर पीयम तोलकर पीयर ने तोलकर पीयम पुस्तक लखी है जिसके अंदर तमिल व्याकरण और काविय से समंदिते हैं चलो क्यूसर संगम नबर 136 संगम निम्न मैं से किसे समंधिते संगम संगम का वेशा साथ कर्फ मिलन होता है उप्षमीं की Music हुआ है ौप्प्ander फर्सृट है परियों से सम्धित सेकंड कलाकार समंधित थर्ड विद्वानों से शमंधित और साथियों किया चौनी प्रोषल से समंधित प्रशाश सब्सक्राइब चल्स जल्दी जबाब दीजिएगा रांजी साथ्यों इस question का आंष्वर है तीन विदुद्वानों से समधित यदि यह संघंगम में से किसे समधित हैं तो साथ्यों तमील विदुद्वानों से समधित हैं शाथ्यों अभी तक मेरे इस यूटूब चैनल को शेयर सक्स्टाइब लाइक नहीं किया जल्दी जल्दी लाइक सेयर सक्स्टाइब कर लें बार-बार याद दिला रहा हूं आजी नेक्स्ट क्यूशन है आपके तमिल कावे का इलियड किसे कहा जाता है इलियड ओडिसी होते हैं साथियों अंगलिज के अंदर तो साथियों पुस्तके ने बहुत ज़र फेमस है तिरुवल्लुवर ने लिखी थी संथ देखो अपन कभीक बार चोटे से पढ़ते थे तिरुवल्लुवर एक संथ था आपने चोट प्लासेज के अंदर पाठ हुआ करता तिरुवल्लुवर का ओप्शन थर्ड शिल्पति कार यदि आपने किया तो बिलकुल एकदम सही है चलो नेक्स्ट वन थर्टी एट तमिल का काव्य का ओडिसी कि सिका जाता है इलिए डोडी सी ऑप्शन फ़स्ट तो यह साथ यह इलिड की बात होगी अब ओडिसी की बात करते किस ग्रंत को ओडिसी का जाता है तोलकर पीम औप फर्स्ट, सेकेंड कुरल, थर्ड सिल्पतिकारम और चोता है मनी मेक लई, जल्री जल्री इस क्यूशन का जवाब दीजिएगा, 138 का, हाज इस्ट्रेंट्स, यदि आपने इसमें मनी मेक लई किया है, तो एक दम प्रफेक्ट आंस्वर है, और इलीड कौन सा है, सिल्पतिकार और साथियों, तमिल का ओडी सी है, मनी मेक लई, ठीके, क्यूशन नंबर नेक्स्ट, 139, गुप्त वन्स का संस्तापक कौन था, वास्त्री संस्तापक नहीं, संस्तापक पूछराओं, ओप्शन फर्स्ट, गटोत कर्च, ओप्शन सेकेंड, चांद्र गुप्त फर्स्ट, ओप्शन थार्ड, स्रीगुप्त, और चोथा है, कोई नहीं, जल्दी जल्दी इस्क्यूशन का जवाब दीजिए, किन्तो संस्तापक की भाद करें, तो ये आपका सि उप्शन सही हो जाएगा, स्रीगुप्त है, वह साथ्यों द्यान दिजिए, ये आपके उप्शन में श्रीगुप्त नहीं है, तो घटोत कर्च आपके आंसर सही हो जाएगा, ठीक है शिरी गुप्त और गटोत कर्श की जानकारी अपने को साथियों प्रभावती गुप्त की पूर्णा तामर पत्र से अपने को जानकारी मिलती है चलो ठीक है next question एक सुचालीस वक्यों सने गुप्त सासकों की सरकारी या दर्बारी बासा कुन सी थी ऑप्सन फर्ष्ट पाली ऑप्सन सेकेंड प्राकरत ऑप्सन थर्ड हिंदी और ऑप्सन फॉर्थ संस्क्रत जल्दी जल्दी जवाब दीजगा गुप्त सासक कौन सी भासा बोलते थे और स्टेश्ट इसका ऑंसर है ये तो यह सारे बोलते हैं तो यह सासक थे उस समय के साथियों संस्क्रत पाशा का स्वर्ण काल गुप्त काल के लाता था हम गच्छामी इसे बोलते थे ठीक है याद जाएगा गुप्त हाँ नेक्स्ट क्यूशन नमबर वन फ्र वन एकृतालेस वक्यूसर नकी साम ने क्यूसर इतियासकार कि कह इसमित ने किया लिखावा है विज्यों से प्रभावित होकर उसे बारत का नेपोलियन कहकर पुकारा अच्छा इतियासकार विए इसमित ने किसकी विज्यों से प्रभावित होकर उसे बारत का नेपोलियन कहकर पुकारा है हाँ जी साथियों इस में option फ़स्ट कुमारपाल कुमारगुप्ट option second समुत्रगुप्ट थर्ड इसकंदगुप्ट चोथा चंद्रगुप्ट जल्दी जल्दी बारत का नेपॉलियन किसे कहते है और साथियों क्यूषन आ जाये तो किस ने कहा है तो भी यह समित ने कहा है तो ठीक है प्रस बोद्रण और ग्रह मोक्षानु ग्रह की निती अपने अभी तक मेरे इस यूटूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी कर लो चलो क्यूसर नमबर नेक्स्ट 142 अजन्ता कलाकृतियां किस से समंधिते मतलब किस काल में इसका पर नर्माण गुए था अजन्ता का गुफाओं और लो रा की गुफाएं जो है चितरकार के लिए परसिदे आप सन फर्स्ट अडपा काल में कि औ सधर बुद्ध काल में और संटियाधे गुप्थ जल्दी से जल्दी कि संका जबाब दीजीएगा आजंता की कि न समय डिकर किसे सं मढद़े तर इसका आंस्वर है आपके जल्दी से जल्दी जबाब हो option 4 ठीक है, गुप्त काल में ठीक है, next question एक सो 143, कौन सा 4 3 143 कभी काली दास किस के राज कभी थे कभी काली दास किस के राज कभी थे option first चंदर गुप्त मोरे, option second समुद्र गुप्त, option third चंदर गुप्त, second जिससे विक्रमाते भी कहते हैं, चंदर गुप्त, विक्रमाते चंदर गुप्त, second को कहते हैं, option for third परदन काली दास किस के दरबार में थे, students काली दास खुब आपने इनकी पुस्तकों के नाम सुने होंगे कुमार संभावर, न रगुवन समर मेग दूतर अभी ज्यान सकुन्त लम मालवी कागनी मित्र विक्रमार वश्री ये सारी इनकी पुस्तके हैं, जल्दी जल्दी जबाब दीजिए, किसके दरबार में थे, चंदर गुप्त, विक्र मत देखे, ठीक है, option इसमें थर्ड सही है, फाहयान, नेक्ष्ट क्यूशन है, आपके, सामने फाहयान किसके सासनकाल में बापता आया था, साथियो ऑप्सन फर्स्ट, चंदर गुप्त, फर्स्ट, सेकिंड, असोक, थर्ड हर्सवर्दन, वो चोथा है, चंदर गुप्त, विक्रमात ते, जिससे दर्बार में आया था, बिल्कुल साथियों, आपने यहीं सोचा है, इसका उप्सन च्यार, तो आपका एकदम पर्फेक्ट आंस्वर है, एंसांग, अर्सवर्दन के समय आया था, ठीके, चंदर गुप्त, विक्रमात ते के समय था, फाहयान ने फूको की पुस्तक लिखी, फूको की, इसकी पुस्तक है, और साथियों, अर्सवर्दन के दर्बार में आया था, एंसांग, जिसने, सी यू की पुस्तक लिखी, सी यू की, ये इन दोनों की यात्रा वर्तानत है, इससाब से साथियों मैंने बताया आपके सामने, क्यूसर नमबर 145, बारतिय संस्कृत तिक अस्वर्ण यू की से केते हैं, golden period of Indian culture known as, option first, Moria Empire, option second, राजपूत Empire, option third, चोल Empire, option fourth, गुप्त Empire, ठीक है, मोरे सामरा जे, राजपूत सामरा जे, या गुप्त सामरा जे, या गुप्त काल कह सकते हैं, गुप्त पिरियेड जल्दी जल्दी जबाब दीजेगा बारतिय संस्क्रति का स्वर्ण यू किसे कहा जाता है इसमें यह आपने option 4 यह क्लिक किया है तो आपका एकदम आंस्वर सही है option 4 इसका एकदम प्रफेक्ट आंस्वर है कि दी बारतिय संस्क्रति का स्वर्ण यू कहा जाता है गुप्त काल को option सात्यों अभी तक मेरे इस यूट्यूब कर दो रहा है आप सभी छोटे बड़े बेहन भाईयों से की में प्रेरी तो करके आपके लिए इतना कर रहा हूं लाइक सेथ सब्सक्राइब कर लगना इस्ट्रेंट्स नेक्स्ट क्यूशन नमबर यह 146 चंद्रकुप्त ने विक्रमात्य की उपादी कब दार्ण की जल्द चांदी के सिक्के जारी करने पर उप्शन फॉर्ट प्रप्यूप्शा भी है उपादीकब दार्ण की जल्दी जल्दी जबाब दीजिए साथियों ध्रूस वामेनी वाली कहानी और आपको पता ही है एक डेवी चंद्र गुप्तम विशाक्दत की पुस्तक उसकी कहानी में में ने सुनाई थी याद हो तो साथियों ओप्शन फर्ष्ट सकों के पराज्य के बाद में सकों को पराजित किया था आपको पता है न हाँ जी दुरूस वामेनी को ले गया था खुब चुटकले सुनाई थे क्लास में नेक्स्ट क्यूसर नंबर 147 दन्वंत्री कौन थे य इसमें ऑप्शन first के चंद्रगुप्त मोरे के विख्यार ऑप्शन शक्रीन है चंद्रगुप्त विक्रमात्य के हाँ जी इसका साथियो आंस्वर ये आपने दो क्लिक किया तो बिल्कुल सही है साथियो चंद्रगुप्त विक्रमात्य जिसे चंद्रगुप्त सेकेंड केते उसके दर्बार में एक चिकी सकते नव रत्नों में से एक चिकी सकते ठीक बात है तो इसमें चंद्रगुप्त विक अलाका सर्वत्तम मंदिर निम्ड में से कौन सा है ओप्षन फर्स्ट वित्रिगाओ के मंदिर ओप्षन सेकेंड देवगड का दसावतार मंदिर यह क्यों सब्सक्राइब फर्स्ट ग्रेड में वहाए था ओप्षन थर्ड भूमरा का बगवान शिव मंदिर और चोथा लिखाओ इस्टुडेंट्स कुछ टाइपिंग मिस्टेक है तो कोई दिकत नहीं मैं बोल रहाँ उसके उपर द्यान देना तिगवा का विष्टु मंदिर यह च्यार उप्षन है जल्दी जल्दी इसका सर्वत्तम मुद्धार्ण जी देवगण जयसी क्या ऊसपास है यदि आपने स्कैशन कांसवर ना दिया है देवगण का दस आ आवटार मंदिर देव कट्त आवटार सात्यों दस अवतर हुए थे बागवत धर्म के अकोरडिंग इसका आंसोर भी यह धैसा अवत इस नंहुंध The दस अवतार सात्यों मतस्य आवतार, कुरम अवतार से द म्रहां अवतार आभार वरा उवतार उसके आद में साथियो नर्सिय आवतार वामन आवतार पर्सुराम राम बलराम बुद्ध और कलकी साथ यह कलकी बविश्य में होगा इस तरह से मैंने आपके सामने मतश्य पुराण में वर्णित दस आवतारों का बताया है ठीक है तो दस आवतारों का मंदिर बना हुए देव झाट सींदर टेक है यह गुप्त काल की सर्वॉत्तम उद्धारन थैं सेखेयों मंदिरों का निर्माण बवार्ति है य जबाब दीजेगा मतला गुप्त सबंद की सुधवात किसके राज्या बिसमें यही है में आपको कोपी में देखो गे तो सब कुस यह क्यूशन लगबग मिल जाएंगे option A इसका एकड़म perfect answer है चंद्र गुप्त फ़स्ट गुप्त सासक चंद्र गुप्त फ़स्ट जैसे वास्त्रिक संस्तापक भी कहते हैं के जिसने लिच्वी राज कुमारी कुमारी देवी सेवीव और उससे बेटें की उत्पतिवी उसका नाम है समुध्र गुप्त चंद्र गुप्त फ़स्ट ने राज सता से सिंहासान समुध्र गुप्त को सॉप दिया था सहत्यों next किसनर नमर 150 गुप्तकाल का प्राचिन नाम में ऐस बारत का क्लासिक यूग क्यों कहा जाता Twin को यूग क्यों कह जाता है स्वणने UmkalG is अप्षन सेकेंड कालाव gratuitous करति के चैतर में अपने चर्मोट कर आप संतर पतोर मात्रामें capitalism के चला जाने के कारण अप्षन च्यार इन में से उप्योग्तस अब ही Спawi 6 U कि इसमें से कौन सा सही है आपके कोडिंग जल्दी जल्दी इस क्यूशन का जबब दीजिएगा कि ऑप्सन भी आपका एकदम प्रफेक्ट है यदि आपने ऑप्सन भी इसका अंस्वर किया है तो एकदम सही है साथियों साथियों ऑब आपके सामने पूरे होते हैं इसमसा ने देली लगभग के सामने रखोंगा जो आप अपना मुल्यांग काड़ कर सके और यहीं कि वाली वापश रिपीड होते हैं तो साथियों आपका साइए मैं आपसे उमीद करता हूं साथियों मैं जितंद्र एंपा कि साथियों आपने मेरे इस यूटूब चैनल को सक्स्टाइब नहीं किया तो सब्सक्स्टाइब कर लेना और लाइक तो करी लेना और वीडियों को अपने इस्टेटस या आपकी सी गुरूप से जुड़े विए तो आपका एक छोटा सा सयोग मुझे साथियों थोड़ा सा मोटिवेशन देगा तो थैंक्यू सो मच इस्ट्रेंट्स जद जोड़ नहीं आता है स्ट्रेंट्स अलका सा क्लिक कर लेना और बेल आइकन भी बजा देना तक कि साथियों और भी स्टुडेंट्स के पास में वीडियो पहुंचे ठीक है दन्यवाद स्टुडेंट्स थैंक्यू सो मच आज की सबह यहीं समापत होती है मुझे दीजी अनुमती